Welcome back students. Students, हम साइंस में चैप्टर टेन की स्टडी कर रहे थे, जिसमें हमने यहाँ पे एंड किया था। अब हम नेक्स्ट पेज से नेक्स्ट टॉपिक से कंटिन्यू करेंगे। So the next topic is water. The sun slowly heats the water on the surface of the earth to change it into water vapour. सूर्य जो होता है वो पृथ्वी की जो सतह है उसके जल को, उसके पानी को धीरे धीरे गर्म करता जाता है और फिर उसे भाप में चेंज कर देता है। The process of change of water into water vapour due to heating is called evaporation. और ये जो प्रक्रिया है पानी की भाप में बदलने की, गर्म होकर, उसे बोलते हैं इवेपोरेशन, मतलब बाष्पीकरण। When water vapour reaches the colder upper layer of the atmosphere it condenses to form water droplets. जब पानी जो होता है वो बाष्प जो होती है वो ऊपर पहुंचती है, मतलब कि ऊपर उठती जाती है, मतलब ठंडे एरिया में पहुंचती है एटमॉस्फेयर में, तो क्या होता है कि वो ड्रॉपलेट्स में चेंज हो जाती है, मतलब कि पानी की बूंदों के रूप में वो संघनित हो जाती है। These droplets together form the clouds. और ये ड्रॉपलेट्स जो होती हैं, ये पानी की जो बूंदें हैं, वो क्या करती हैं, इकट्ठी होकर बादल बना लेती हैं। As the cloud moves along with the currents, और फिर जब ये क्लाउड हवा के साथ में मूव करते हैं तो the droplets join together to form bigger drops. तो ये छोटी छोटी बूंदें जो हैं ये मिल जाती हैं आपस में और मिलकर बड़ी ड्रॉप्स को बना लेती हैं। When they when they are heavy enough they fall as rain. और जब वे पर्याप्त मात्रा में भारी हो जाती हैं तो वे गिरने लगती हैं, मतलब कि ज़मीन पे बारिश के रूप में वो गिरने लगती हैं। The change of water vapour into water by cooling is called condensation. और बाष्प का पानी में बदलना, ठंडा होकर पानी में बदलना क्या कहलाता है? कंडेंसेशन कहलाता है।
मतलब कि द्रवीकरण। अब there are many weather condition which arise due to the effect of condensation and evaporation occurring in nature. प्रकृति में कंडेंसेशन और इवेपोरेशन के द्वारा के कारण ऐसी कई सारे वेदर कंडीशन हैं जो होती हैं। Let study about some of them. चलो इनमें से कुछ के बारे में हम स्टडी करते हैं। फॉग, फॉग मीन्स होता है कोहरा। During winters the cloud are formed very close to the surface of the ground which makes the air full of tiny droplets of water vapor and it seems like being in a cloud, being in a cloud. ठंड के समय में क्या होता है कि जो बादल हैं वो पृथ्वी की सतह के काफ़ी नज़दीक, बादल के रूप में काफ़ी नज़दीक आ जाते हैं, जो कि जो हवा को क्या करते हैं, टिनी ड्रॉपलेट्स, उसमें छोटी छोटी बूंदों के रूप में जो भाप की छोटी छोटी बूंदें होती हैं उनको हवा में आ जाती हैं। और फिर ये क्या होता है, ये हमें लगती है कि बादल हैं, जैसे कि हमें हमें वो बादल के रूप में लगने लगती हैं। This is called fog. यह फॉग कहलाता है। Fog reduces visibility causing accidents, traffic jams etcetera. और फॉग जो होता है, कोहरा, वो जो विजिबिलिटी है उसे कम करता जाता है, मतलब कि हमें कम दिखता है, दिखाई नहीं देता, और उसकी वजह से क्या होता है, एक्सीडेंट्स होते हैं और ट्रैफिक जाम्स होते हैं। अब ड्यू, ड्यू मतलब ओस। आपने देखा होगा कि जब हम विंटर टाइम में या फिर जब ठंडा मौसम होता है तो क्या होता है कि सुबह के टाइम में छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स आपने देखी होंगी पौधे की पत्तियों पर, घास पर हो जाती हैं। तो ऑन कोल्ड विंटर मॉर्निंग, ठंड में, ठंडी सुबह में small drops of water called dew can be seen on grasses, window panes etcetera. तो इस पानी की छोटी छोटी बूंदें जिन्हें कि ड्यू कहते हैं, वो घास पर और पौधे की पत्तियों पर और विंडो पैंस पर देखने को मिलती हैं। They are formed when water vapour in the air comes in contact with the cold surface and condenses into droplets of water.
ये कैसे बनती हैं? ये बनती हैं जब वाटर वेपर जो होती है, मतलब कि वाष्प जो है वो हवा के, हवा में या हवा के साथ वो कोल्ड सरफेस के कांटेक्ट में जब आती है, मतलब कि कोई ठंडी सतह से वो कांटेक्ट में आती है, तो क्या होता है कि उसका कंडेंसेस हो जाती है और वो ड्रॉपलेट्स में, मतलब कि वाटर की ड्रॉपलेट्स बन जाती है, पानी की बूंदों में परिवर्तित हो जाती है। Snow. High up on the mountains the air is sufficiently cold and the water vapour in the clouds freeze, freezes into ice crystals. जब ऊपर मतलब पर्वतों पर क्या होता है, जो हवा होती है वो बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, काफ़ी ठंडी होती है और इस तरह से जो वाटर वेपर होती है वो क्या होती है कि वो क्लाउड में फ्रीज हो जाती है, मतलब जम जाती है और वो आइस क्रिस्टल्स बन जाते हैं। They gather together and fall down as snow. और वे एक साथ इकट्ठा हो जाते हैं और फिर ज़मीन पर गिरने लगते हैं स्नो के रूप में। Snowfall is common on hills and mountains and is generally seen in winter. Snowfall जो होता है वो पहाड़ी और पर्वत वाले एरिया में क्या होता है, सामान्य रूप से होता है और ये सामान्यतः किसमें, ठंड में देखने को मिलता है। अब हेल, हेल मतलब कि ओले। When raindrops passes through very cold air, they freeze into crystals of ice. जब रेन ड्रॉप्स जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा ठंडी हवा से होकर गुजरती हैं तो क्या होता है, वो जम जाती हैं और आइस की क्रिस्टल्स बन जाते हैं। These crystals of ice join to grow big in size and round in shape. और ये जो क्रिस्टल्स होते हैं ये आपस में मिलते हैं और बड़े साइज़ में और गोल आकार में हो जाते हैं। These ice balls come down to the earth as hailstones. और ये आइस बॉल्स जो होती हैं ये पृथ्वी पर आती हैं ओले के रूप में। Weather affect the life of people, animal and plants. जो वेदर है मतलब कि मौसम, वो आ, लोगों की और जानवरों की, प्लांट्स की, सभी की लाइफ को क्या करता है, अफेक्ट करता है, प्रभावित करता है। In summer we like to have cold drinks and ice creams, but in winter we like to have hot coffee और हॉट टी। गर्मियों में हम ठंडी ड्रिंक्स और आइसक्रीम खाना पसंद करते हैं, जबकि लेकिन ठंड में हम गर्म कॉफ़ी और गर्म चाय पीना पसंद करते हैं। In summer we use fans etcetera to keep ourselves cool and in winter we use blankets etcetera to keep ourselves warm. गर्मियों में हम अपने आप को ठंडा रखने के लिए पंखे वगैरह यूज़ करते हैं और ठंड में हम अपने आप को गर्म रखने के लिए ब्लैंकेट्स आदि यूज़ करते हैं। We wear in summer we wear cotton clothes these clothes absorb sweat. गर्मियों में हम सूती वस्त्र पहनते हैं, मतलब कि कॉटन के कपड़े पहनते हैं जो कि हमारे पसीने को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। लेकिन but in winter we wear woollen clothes, these clothes keep us warm. लेकिन ठंड के समय में हम ऊनी वस्त्र पहनते हैं जो हमें गर्म रखते हैं। In some hilly places people stay near fire to get warm. और कुछ जो पहाड़ी स्थान होते हैं वहाँ पर लोग अपने आप को गर्मी पाने के लिए आग के पास रहते हैं। ड्यूरिंग समर, गर्मियों के दौरान some animals like turtles, frogs and some kinds of fishes bury themselves in the muddy places to spend the summer. गर्मियों के दौरान कुछ जानवर जैसे कि कछुआ, मेंढक और कुछ प्रकार की मछलियाँ अपने आप को मटीले स्थान में गाड़ लेती हैं और वहाँ पर अपना मतलब पूरी गर्मियाँ बिताती हैं। It is said that they are in aestivation or summer sleep. और इसे कहा जाता है कि वे एस्टिवेशन में हैं या फिर समर स्लीप में हैं। Some animals like turtle, tortoise, snails, frogs, etc. go into hibernation or winter sleeps. Sleep. In this way they survive in winter. और कुछ जानवर जैसे कि टॉर्टोइज, स्नेल, फ्रॉग एटसेट्रा, ये क्या है, ये हाइबरनेशन में चले जाते हैं विंटर स्लीप में, मतलब कि जिसे बोलेंगे शीत निद्रा। शीत निद्रा में वे चले जाते हैं और इस तरीके से वे अपना पूरा पूरी ठंड वहाँ पर बिताते हैं। In summer some trees like neem and Gliricidia Gliricidia shed their leaves to prevent water loss. गर्मियों में कुछ पेड़ जैसे कि नीम है और ग्लिरिसीडिया है, ये क्या करते हैं, अपनी पत्तियों को झाड़ देते हैं, मतलब अपनी पत्तियों को वो तोड़ देते हैं, अपने आप से दूर कर देते हैं। किस लिए? प्रिवेंट वाटर लॉस को, मतलब कि जिससे कि उन्हें कम पानी की आवश्यकता हो। ऐसा होता है कि समर टाइम में उन्हें पानी जो है वो नहीं मिल पाता ठीक से, तो अब वो क्या करते हैं, अगर उनके पास पत्तियाँ होंगी, लीव्स ज़्यादा होंगी, तो उन्हें क्या होगा, पानी की आवश्यकता भी ज़्यादा होगी। तो इसलिए वे क्या करते हैं, अपनी लीव्स को हटा देते हैं अपने आप से, मतलब झाड़ देते हैं। Afterwards they produce new green leaves again, और फिर उसके बाद वे अपनी हरी पत्तियाँ, नई हरी पत्तियों को दोबारा से प्रोड्यूस कर लेते हैं। Some plants also shed their leaves in autumns, और कुछ प्लांट्स जो होते हैं वो अपने पत्तियों को ऑटम में भी झाड़ देते हैं। ये चैप्टर आपका फिनिश होता है और इसकी पीडीएफ आपको सेंड कर दी जाएगी, जिसमें से आपको उसे अपनी नोटबुक में नोट करना है एंड लर्न करना है।